अकोला 24 नियूज में आपका हर्दिक स्वागत है परभाग करमांग नौ भगतवारी के पानी की समयस्या पर हो रही है स्यासत अकोला शहर परभाग करमांग नौ के भगतवारी परीसर में कुछ समय से पानी की समयस्या चल रही है जो आज एक राजकरन मुद्दे का रूप एक्तियार कर चुकी है आपको बता दे कि भगतवारी के लिए जो पानी पानी की टाकी से आता है उस पानी की टाकी का काम पुरा हो चुका है लेकिन उस पानी की पाइप लाइन का काम अभी भी बाकी है इसी कारण भगतवाडी परीसर के नागरीकों को पानी नहीं मिल पाने से वहां के नागरीकों को पीने के पानी के लिए काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है एक लंबे समय से पानी ना मिल पाने से उस परीसर के नागरीकों में नाराजगी देखने को मिल रही थी कम 15 दिन लगेंगे जब तक वो टैंकरों से उस परिसर के नागरिकों की पानी की समस्या दूर करने की कोशिश करेंगे नगर सेवक महमत मुस्तुबा पहलवान ने ये भी बताया कि वो लगतार तीन साल से इस टाकी से भगतवारी परिसर में पानी को पहुचानी की कोशिश में लगे हुए है लेकिन पानी की इस समस्या पर राजनीती की जा रही है नगर सेवक महुमत मुस्तुबा पहलवान ने उस परिसर के नागरिकों को आश्वसन दिया है कि वो जल्द से जल्द उस परिसर के पानी की समस्य को दूर करेंगे अकुला 24 नियूज के लिए फरान शेक और सेयस सिम्रान के रिपोर्ट और जो ठिल्द जयाती जो मेरा खाब का पिकली बारी में चुनके आने के बाद का चाहे कुछ बुजाए मेरे परभाग में मैं पाजने की टाकी लाने के कोशिश करूँगा तो अल्द ने इस बार वो हाब मेरा पुरा किया सरकार के आई आठ टाकी आती उसके अंदर से हमने हमारी बार कितने करके हमने यह टाकी आ जाए टाकी आ पर मंजूर करें टीन साले झाले साल मैंनध कर रहे हमारे साथ में महारा पाली को कई इस भूर तो經क्त सरेख का बैंक हमारे को नुकसान हमको यह होता कि इतने दूर 12 किलोमेटर तक पानी आते आते चलनी हो जाता और प्रेशर से पहुचनी पाता इसलिए से ज्यादा तर भाग हमारा जो है वो अधूरा और प्यासर है जाता इसलिए हमारी ये कोशिच रही पहली साल यब मैं स्टेंडिंग में जब गया करने के कोशिच करेंगे और अगर आपको ऐसे लगता है कि काम में कमजूरी है तो जो नगर से हुआ यहाँ क्या राजकावन कर रहे हैं उनके प्रभागों में जाकर देखो और उनकी रायु नीदी और हमारी नीदी में कमपेर करो इंशालल। हुँ बाइं है और आज चो बर्दर और सोगों करें बांतिए अखुला 24 नीज को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूले ताकि आपको मिले हर वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले